आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ 2008 की the ruins movie को। मूवी स्टार्ट होती है एक लड़की से, जो कि एक खंडर सी जगह में बैठी हुई थी और वो मदद के लिए चिल्ला रही होती है, लेकिन तभी उसे अचानक से वहाँ कोई खींच लेता है। फिर हमें दिखाया जाता है चार कपल को, जेफ, एमी, स्टेसी और एरिक को। वो सब एक पूल के पास बैठकर एंजॉय कर रहे थे, जहाँ पर स्टेसी की एक इयररिंग खो जाती है और वो इयररिंग एक लड़के मथियास को मिलती है। वो उसको लौटाने उनके पास आता है, जिसकी वजह से उन सब की दोस्ती हो जाती है। मथियास उन्हें बताता है उसका भाई वो एक लड़की जो कि आर्कियोलॉजिस्ट है उसके साथ खंडर में गया है, जो कि एक पुराने टेम्पल के अंदर है और वो सब मैप में भी नहीं है। उन चारों को बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, जिसके बाद वो सब डिसाइड करते हैं कि वो मथियास के साथ उस खंडर में जाएंगे। अगले दिन वो सब मथियास के दोस्त दिमित्री के साथ उस टेम्पल के लिए निकल जाते हैं। वो उस टैक्सी वाले को उस जगह पे जाने के लिए बोलते हैं, लेकिन वो टैक्सी वाला उन्हें जाने को मना कर देता है। लेकिन फिर वो उसको ज्यादा पैसे देते हैं, जिसके बाद वो मान जाता है। लेकिन वो उनको टेम्पल से थोड़ी दूरी पे छोड़ देता है, जहाँ मथियास को उसके भाई की कार भी दिखती है। फिर वो सब जंगल में होते हुए उस टेम्पल पर जाने लगते हैं, लेकिन उस टेम्पल का रास्ता वहाँ झाड़ियों से छुपा हुआ था, जिसको कि वो इग्नोर कर देते हैं और वहाँ टेम्पल पर पहुंच जाते हैं। वो सब जैसे ही टेम्पल के पास पहुंचते हैं, वहाँ पर गांव के कुछ लोग आ जाते हैं और वो उन्हें चारों साइड से घेर लेते हैं। लेकिन तभी एमी वहाँ गलती से उन बेलों को छू लेती है जो कि टेम्पल से जुड़ी हुई थी, जिसके बाद वो गांव वाले लोग उन पर और ज्यादा भड़क जाते हैं और फिर दिमित्री भी उस बेल को छू लेता है। उसके बाद दिमित्री उन सबको समझाने के लिए उनके पास बढ़ता है। वो उसको तीर मारते हैं और गोली मारकर उसको मार डालते हैं। फिर वो गांव वाले लोग उनको टेम्पल के ऊपर जाने के लिए फोर्स करने लगते हैं और मजबूरी में उन सबको टेम्पल के ऊपर जाना पड़ता है। टेम्पल के ऊपर मथियास को अपने भाई का कैंप भी दिखता है और वो उस कैंप को चेक करने लगते हैं तो उसके अंदर कोई नहीं होता। वो गांव के लोग भी उस टेम्पल को चारों साइड से कैंप लगाकर घेर लेते हैं ताकि वो वहां से भाग ना सकें। वो सब फैसला करते हैं कि वो वहीं रुकेंगे क्योंकि उन्हें होटल से अगले दिन चेकआउट करना है। अगर उन्होंने चेकआउट नहीं किया तो पुलिस उन्हें ढूंढती हुई वहां तक पहुंच जाएगी। तभी उन्हें उस टेम्पल के खंडर के अंदर से फोन की रिंगटोन की आवाजें आने लगती हैं और मथियास बताता है कि ये उसके भाई की फोन की रिंगटोन है। वो वहां पर पड़ी हुई एक रस्सी के इस्तेमाल से मथियास को नीचे भेजते हैं, लेकिन तभी बीच में से वो रस्सी टूट जाती है और मथियास नीचे गिर जाता है। पहले उन्हें लगता है कि मथियास मर गया, लेकिन उन्हें मथियास की फिर आवाज आती है, जिसके बाद वो स्टेसी को नीचे भेजते हैं, लेकिन टूटने की वजह से रस्सी अब कम पड़ गई थी। नीचे जंप करती है, जिसकी वजह से उसके पैर में कुछ घुस जाता है और उसके कट लग जाता है। वो मथियास को देखती है और उसके नीचे गिरने की वजह से कमर टूट गई थी और उसके पैर पैरालाइज हो गए थे।
जिससे कि वो बिल्कुल भी हिल नहीं पा रहा था। एमी इतना सब होता देख गाँव वालों से मदद मांगने के लिए नीचे जाती है, लेकिन गाँव वालों को उनकी भाषा नहीं आती थी और एमी उनके ऊपर चिल्लाने लगती है। गुस्से में एमी उस बेल को उठाकर एक बच्चे के ऊपर फेंक देती है, जिसके बाद वो गाँव वाले उस बच्चे के ऊपर भी भड़क जाते हैं और वो उसको मार डालते हैं और जेफ एमी को लेकर ऊपर वापस चला जाता है। वहाँ उन्हें पता चलता है कि ये गाँव वाले इस बेल को और कहीं फैलने नहीं देना चाहते, जिसकी वजह से उन्होंने उनको उस टेंपल पर ही ट्रैप कर दिया है। खंडर के अंदर स्टेसी को रिंगटोन की आवाज दोबारा आती है। वो सब टेंट और उसकी लकड़ियों से एक स्ट्रेचर बनाते हैं और उस पे बैठाकर एमी को नीचे भेजते हैं ताकि स्टेसी और एमी मथियास को उस पर रख दें और एरिक और जेफ उसे ऊपर खींच सकें। एमी और स्टेसी मथियास को उठाती हैं, लेकिन उसकी कमर की हड्डी और ज्यादा टूट जाती है। वो जैसे तैसे करके उसको उस पर रख देती हैं, जिसके बाद जेफ और एरिक उसको ऊपर खींच लेते हैं। टेंट के अंदर एमी कुछ दवाइयाँ ढूंढती है, लेकिन उसे वहाँ कार की एक की मिल जाती है जो कि मथियास के भाई की कार की की थी, और उन्हें दिमित्री के टिकट भी मिलते हैं, जिसके मुताबिक उसे कल के दिन वहाँ से निकलना था। अगर वो फ्लाइट तक नहीं पहुंचेगा तो उसके दोस्त उसे ढूंढते हुए वहाँ पर पहुंच जाएंगे, क्योंकि दिमित्री उनको एक मैप की कॉपी भी देकर आया था। अगले दिन जेफ को बेलों के अंदर एक सर मिलता है। टेंट के अंदर स्टेसी अपने जब पैरों को देखती है तो जहाँ पर उसके कट लगा था वो बेल उसके पैर के अंदर घुस गई होती हैं, और दूसरी साइड मथियास के पैर पर भी बेल चढ़ गई थी और उसको खा रही थी। उन्हें दोबारा से खंडर के अंदर से रिंगटोन की आवाज आती है और वो स्टेसी और एमी को अंदर भेजते हैं। जब स्टेसी और एमी फोन की रिंगटोन का पीछा करने लगती हैं तो वहाँ उन्हें एक लड़की की डेड बॉडी मिलती है जो कि शायद उस आर्कियोलॉजिस्ट की ही होगी। उसके हाथ में एक फोन भी होता है, लेकिन वो तो टूटा हुआ था। और तभी उन्हें अंदर से दोबारा फोन की रिंगटोन की आवाज आती है और वहाँ एमी देखती है उन बेलों पर लगे हुए फूल फोन की रिंगटोन की कॉपी कर रहे थे और वो रिंगटोन की आवाज निकाल रहे थे। वो दोनों डर जाती हैं और वहां से भागना स्टार्ट करती हैं, जिसके बाद बेल उनको पकड़ने लगती हैं, लेकिन वो वहां से किसी तरह से भागती हैं और उन्हें जेफ और एरिक ऊपर खींच लेते हैं। जहां जेफ देखता है कि मथियास के पैरों की हालत और ज्यादा बिगड़ रही थी। जेफ एक मेडिकल स्टूडेंट था, जिसकी वजह से वो डिसाइड करता है कि वो मथियास के दोनों पैरों को काट देगा, वरना वो उसका इन्फेक्शन बढ़कर उसको मार डालेगा। फिर एरिक और जेफ उसके पैरों को पहले पत्थर से तोड़ते हैं और चाकू से काट कर गर्म पैन उसके पैरों पर लगाते हैं ताकि खून और ज्यादा ना निकले। वैसे ही वो उसका दूसरा पैर भी काट देते हैं, लेकिन दोनों पैर काटने के बाद वो देखते हैं कि मतियास के पैरों को वो बेल ले जाने लगती हैं। और दूसरी साइड स्टेसी को अभी भी लग रहा था कि वो बेल उसके बॉडी के अंदर है। रात को एमी और एरिक बात कर रहे होते हैं। एरिक एमी को बताता है कि यहाँ से सिर्फ भाग कर ही जान बचाई जा सकती है, उन्हें ढूंढने कोई नहीं आने वाला।
एमी रोने लगती है, जिसकी आवाज़ सुनकर स्टेसी बाहर आती है और उसको लगता है कि वो दोनों कुछ गलत कर रहे हैं। वो उनके ऊपर चिल्लाने लगती है, लेकिन जब वो सब लड़ रहे होते हैं तब वो बेल मतियास के मुंह के अंदर घुस जाती हैं और उसको मार डालती हैं। और ये सब देखकर स्टेसी को भी लगने लगता है कि उसके अंदर भी बेल है। वो वहाँ से एक चाकू को उठा लेती है। वो उस चाकू से अपने पैर को काटने ही वाली होती है, लेकिन जेफ उसे रोक लेता है। उसको और ज्यादा भड़काने के लिए वो बेल पर लगे फूल भी उसकी कॉपी करने लगते हैं। अगली सुबह स्टेसी उन सबको अपनी कमर दिखाती है, जहाँ पर वो देखते हैं कि वो बेल स्टेसी की कमर के अंदर भी है। अब जेफ अल्कोहल डालकर चाकू की मदद से पहले स्टेसी के पैर की बेल निकालता है और फिर कमर की। स्टेसी को अभी भी लग रहा था कि उसके अंदर और भी बेल है, लेकिन वो उसका यकीन नहीं मानते। उन्हें लगता है कि उसे वहम हो गया है। जब वो एमी को शांत होने के लिए थोड़ी अल्कोहल पिलाते हैं और उन्हें दिखता है एमी के सर के अंदर भी एक बेल चल रही है और वो सब भी डर जाते हैं। अगली सुबह जब वो सब टेंट में सो रहे होते हैं तो स्टेसी उन सबसे पहले उठ जाती है और चाकू ढूंढने लगती है। जब वो सब टेंट के बाहर आकर देखते हैं तो स्टेसी ने अपने सर को और अपनी बॉडी को जगह जगह से काट लिया था और वो उन बेल को निकाल रही थी। उसको रोकने के लिए जेफ जाता है, लेकिन वो जेफ के हाथ पर चाकू मार देती है। फिर उसको एरिक रोकने के लिए जाता है, लेकिन वो एरिक के भी चेस्ट पर चाकू मारती है, जिसके बाद एरिक वहीं मर जाता है और एरिक की बॉडी को भी वो बेल ले जाती है। और स्टेसी को अभी भी लग रहा था कि उसके बेल और भी ज्यादा अंदर हैं। एमी से अपने आप को मारने को बोलती है। अब जेफ एमी को बचाने के लिए एक प्लान बनाता है और वो उसके मुंह पर और हाथों पर स्टेसी का खून लगाने लगता है। फिर उसको गोद में उठाकर नीचे ले जाता है, जिससे कि गांव वालों को लगता है कि एमी मर गई है और जेफ उन सबका ध्यान अपनी तरफ भटकाने लगता है। इतने में ही वहां से उठकर एमी भाग जाती है और वो जेफ को तीर मार देते हैं। एमी वहां से भाग रही होती है और उसको एक गन शॉट की आवाज आती है। उन्होंने जेफ को मार दिया था। वो बहुत मुश्किलों से जंगल से होती हुई वहां से भागने लगती है और भागती हुई मतियास के भाई की कार तक पहुंच जाती है। वहां वो कार को स्टार्ट करती है और उस जंगल से बाहर निकल जाती है। तभी सीन शिफ्ट होता है दिमित्री के दोस्तों पर, जो कि उसको ढूंढते हुए वहां पहुंच गए थे। और फिर हमें दिखाया जाता है एमी के फेस के अंदर भी वो बेल घुस गई थी और यही ये मूवी खत्म हो जाती है। तो अगर तुम लोगों को ये मूवी की एक्सप्लेनेशन वीडियो अच्छी लगी हो तो तुम मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।